नमस्कार, चैनल KRANTI-NEWS-INDIA पर देखते हैं आपराधिक, सामाजिक, राजनीतिक गलियारे से जुड़ी आज की कुछ ताज़ा खबरें। क्या सच में हमारा देश विकासशीलता की डगर पर है? भारत जैसे देश में गरीब जनता पैसा ना होने की वजह से बिना इलाज के मर जाती है। वहीं दूसरी ओर आसमान को छूती महँगाई के दौर में आज की वर्तमान सरकार ने जनहित संरक्षण तहत मामूली बीमारी के इलाज की दवाइयों जिसमें बुखार, pain killer, heart disease, antibiotic, anti infective, cardiac के अलावा 800 से ज्यादा दवाइयों की 12 फीसदी कीमतें बढ़ाए। समझ नहीं आता ये सत्ता सरकार आखिर आमजन से चाहती क्या है। जब धर्म को पूजने वाले ही नहीं बचेंगे तो फिर काहे का हिंदू राष्ट्रीय धर्म के नाम का झूठा संदेश। अरे भाई, इस तरह की चल रही गतिविधियों के बावजूद हम कैसे कह सकते हैं कि यह गरीबों की सरकार है? यदि सही मायने में देखा जाए तो ये गरीबों की नहीं अमीरों की चहेती सरकार है। अग्निवीर देश की सुरक्षा के साथ किया गया एक भाजपाई समझौता है। देश के युवा और जनता सभी मिलकर अग्निवीर जैसी अस्थायी व्यवस्था के खात्मे के लिए लोकसभा में बैठी सत्ता सरकार को अब उखाड़ फेंकने के लिए तैयार बैठे हैं। जरा सुनिए कैसे देश की सीमाओं को खतरे में डालने वाली यह सत्ता सरकार हमारे देश के लिए अति हानिकारक है।
गोरखा सैनिक तो अग्निवीर के चलते चार साल को वो नकार रहे हैं और वो अब उससे भी बुरा क्या हो रहा है कि चीन की सेना में भर्ती होने जा रहे हैं। तो वही सैनिक जो हमारे शक्ति थी, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि अगर को, कोई कहे कि मुझे मरने से डर नहीं लगता तो वो या तो झूठ बोल रहा है या वो गुरखा है। आज वही गुरखा चीन की तरफ से हमसे लड़ेंगे। तो ऐसा उथल पुथल हो रहा है, मगर हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया जरा भी चर्चा नहीं कर रही है। मेरी आपसे विनती है कि आप एक मीडिया बने और इन वीडियोस को शेयर करें और कहें इन हमारे भारत के मीडिया चैनल से, जो कि चौथी स्तंभ है, पिलर हैं डेमोक्रेसी के, कि वो अपना फर्ज निभाएँ।
इस देश में पढ़े लिखे युवाओं का अकाल पर गया है क्या? क्या इस देश में कोई भी ईमानदार आदमी नहीं है? कब तक ओल्ड एज और भ्रष्ट नेताओं को वोट देते रहोगे? व्यापारियों को कठपुतली बनाकर सत्ता में बैठे इलेक्ट्रल बॉन्ड के घोटालेबाजों को कब तक बर्दाश्त करोगे? इन सब बातों को गहराई से सोचने समझने हेतु स्वतंत्र नागरिक अमरनाथ कुमार के स्वतंत्र विचारों को आप भी गहराई से सुनिए और विचार कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं अमरनाथ कुमार। क्या देश में पढ़े लिखे ईमानदार लोगों की अकाल पड़ गई है? देश में कोई भी नौजवान पढ़ा लिखा नहीं है, ईमानदार नहीं है जो देश चला सके। इस देश में कानून है, साठ साल के बाद रिटायर कर देते हैं, किसी को बासठ साल में रिटायर कर देते हैं, किसी को पैंसठ साल में रिटायर कर देते हैं। और कारण यही दिया जाता है कि भाई बहुत नौकरी कर लिया, अब थक गया है, इसको सोचने समझने की शक्ति खत्म हो गई है, इसलिए इसको रिटायर कर देते हैं।
लेकिन राजनीति में रिटायर होने के बाद लोग आ रहे हैं, तो क्या समझा जाए? कोई सत्तर साल का आदमी प्रधानमंत्री बनने के लिए बेचैन है, कोई बहत्तर साल का आदमी प्रधानमंत्री बनने के लिए बेचैन है, कोई पैंसठ साल का आदमी प्रधानमंत्री बनने के लिए बेचैन है, कोई अड़सठ साल का आदमी प्रधानमंत्री बनने के लिए बेचैन है। वोट कौन देता है? आप। आपकी क्या उम्र है आप सोच लेना। वोट के बदले में आपको क्या मिला यह सोच लेना। क्या इन नेताओं का मानसिक परीक्षण नहीं होना चाहिए? साइकोमेट्रिक टेस्ट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? क्या ये देश चलाने लायक है? क्या निर्णय लेने लायक है? बहुत जरूरी है कि आपको एक पढ़ा लिखा ईमानदार प्रधानमंत्री चुनना चाहिए। पढ़ा लिखा और ईमानदार। इस देश में बहुत सारे पढ़े लिखे भी हैं, नेता हैं जो आईआईटी किया हुआ है, आईआरएस किया हुआ है, लेकिन झूठ बोलता है। उनके ऊपर करप्शन के चार्जेज है। जो भी बोला उसका ठीक उल्टा किया, तो ऐसा प्रधानमंत्री भी नहीं चाहिए। झूठ बोलने वाला प्रधानमंत्री, लोगों को गुमराह करने वाला प्रधानमंत्री, अपने गुरु को धोखा देने वाला प्रधानमंत्री भी नहीं चाहिए। तो आपको कैसा चुनना है? पढ़ा लिखा और ईमानदार प्रधानमंत्री, जिसका दिमाग काम कर रहा हो, जिसको सोचने समझने की शक्ति हो, जिसके डिग्री का पता हो। अगर वो प्रधानमंत्री बनता है तो उसके साथी आके गर्व के साथ मिले और बताए कि देखो मेरे साथ पढ़ा है, मेरा बैचमेट है, ये प्रधानमंत्री है। ऐसा प्रधानमंत्री नहीं जिस जो पढ़ाई किया उसके कॉलेज के न टीचर का पता है न उसके दोस्त का पता है, कहां पढ़ा कब पढ़ा कुछ पता नहीं हो, ऐसा नहीं चाहिए। क्या समझा जाए? जब एक ओल्ड एज का आदमी प्रधानमंत्री बनेगा जिसको सोचने समझने की शक्ति कम होगी, शारीरिक रूप से कमजोर होगा, तो देश पे राज कौन करेगा? देश को चलाएगा कौन? ब्यूरोक्रेट्स, आईएएस, और वो अपनी मर्जी से चलाएगा। अगर देश का प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, मंत्री पढ़ा लिखा नहीं हो, कम पढ़ा लिखा हो, तो काम कौन करेगा? आईएएस, आईपीएस। और वो अपनी मर्जी से चलाएंगे, गुमराह करेंगे और सरकार को भटकाएंगे और देश गड्ढे में चला जाता है, जैसे अभी चला गया। देश की अर्थव्यवस्था चौपट हो गई, आप सबको रोजगार नहीं मिला, स्कूल कॉलेज बंद कर दिए गए। मिला क्या आपको? बड़े अच्छे अच्छे लुभावने वादे हुए, मिला क्या? सबकी जांच होती है। आप प्राइवेट नौकरी के लिए जाते हैं, आपका मेडिकल टेस्ट होता है। गवर्नमेंट में जॉब में जाते हैं तब भी मेडिकल टेस्ट होता है। आपकी पूरी जांच होती है, आपका आंख का कि आंख आपका काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कलर ब्लाइंडनेस तो नहीं है, आपके कान का कि सुनने की शक्ति है कि नहीं है, पूरा फिजिकल फिटनेस होता है आपका। पुलिस में जाते हैं तब भी, सेना में जाते हैं तब भी, और साइकोमेट्री टेस्ट भी होता है, आजकल ये भी हो गया है। बड़े बड़े संस्थान में उसकी मानसिकता भी चेक की जाती है, मानसिक परीक्षण किया जाता है कि उसका दिमाग ठीक से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। क्या इन नेताओं का मानसिक परीक्षण नहीं होना चाहिए? साइकोमेट्रिक टेस्ट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? क्या ये देश चलाने लायक है? क्या निर्णय लेने लायक है? क्या ये देश चलाना कोई मामूली बात तो है नहीं? किसी एक के घर का मामला तो है नहीं। ये पूरा भारत 140 करोड़ की आबादी और बड़े फैसले लेने हैं और लाखों करोड़ों अरबों रुपए का फैसला लेना है, आपके भविष्य का फैसला लेना है, देश के भविष्य का फैसला लेना है। क्या वो मानसिक रूप से मजबूत होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? ये सोचिए। क्योंकि अभी मैं देख रहा हूं कि बहुत साल से लोग राजनीति में है, कोई रिटायर होने का नाम नहीं ले रहा है। सारा नियम कानून को ताक पे रख दिया गया है और अभी भी छटपटा रहे हैं, अभी भी लालची बने हुए हैं। उनका बिहेवियर बच्चों की तरह हो गया है। एज के साथ साथ ये ह्यूमन साइकोलॉजी है कि जैसे जैसे लोगों का एज बढ़ता है वो फिर से बच्चा बनने लगते हैं, उनकी हट धर्मिता बढ़ जाती है, वो हट करने लगते हैं, वो जिद्दी हो जाते हैं। तो बच्चों की तरह जिद्दी करने लगे, मुझे भी प्रधानमंत्री बनना है। प्रधानमंत्री हलवा है क्या कि प्रधानमंत्री बनना है, हलवा ला के दे दो, खिला दो इसको, बच्चा जिद कर रहा है मुझे जलेबी खाना है। तो इस तरह की हालत है इस देश में। जो उच्च पदों पर बैठे हुए लोग हैं, कहीं का मुख्यमंत्री हो, प्रदेशों के मुख्यमंत्री की बात करता हूं, मुख्यमंत्री के साथ साथ मंत्रियों की बात करता हूं, और बड़े बड़े रिटायर्ड ऑफिसर जो केंद्र में और राज्यों में एक्सटेंशन पे चल रहा है उनकी बात कर रहा हूं। रिटायर होने के बाद उनमें से कई आईएएस ऑफिसर मंत्री बने हुए हैं, कई आईएएस ऑफिसर गवर्नर बना दिए गए हैं, कई आईएएस ऑफिसर को डिप्लोमेट बना के रख दिया गया है। तो सारे रिटायर्ड लोगों को आप भर दीजिएगा तो आपको प्रोडक्टिविटी नहीं मिलेगी, आपको उत्पादन नहीं बढ़ेगा, मतलब देश का विकास नहीं होगा, देश बर्बाद होगा, क्योंकि वो काम नहीं करेंगे ना। तो ओल्ड एज वाले जो मिनिस्टर हैं, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे मुख्यमंत्री हो, चाहे गवर्नर हो, चाहे डिप्लोमेट हो, कोई भी हो, चाहे एक्सटेंशन पर चलने वाले नेता, मंत्री, ब्यूरोक्रेट, उससे देश का विकास नहीं होगा, देश डूबेगा, देश की अर्थव्यवस्था चौपट होगी। रात दिन कहा जाता था कि हम चीन को लाल आंख दिखाएंगे। आज भी चीन ने हमारे तेरह चौदह ठिकानों का कब्जा कर नाम बदल दिया है। बोला ये मेरा इलाका है, उसने नाम बदल दिया है। और भारत सरकार उसके डिमांड को ठुकरा रही है, रिजेक्ट कर रही है कि भाई ये नहीं, ये गलत है, ये कैसे तुम बदल दिए। लेकिन उसने बदल दिया, उसकी हिम्मत तो देखिए। और कितना हजार किलोमीटर हमारे जमीन को उस कब्जा कर चुका है अब तक। कई बार हमारे सैनिकों को मार चुका है।
लेकिन क्यों? क्योंकि जब एक निर्णय लेने वाला प्रधानमंत्री नहीं होगा, जब सक्षम प्रधानमंत्री नहीं होगा, तो देश का यही हाल होता है। विदेशी आक्रमण होता है और देश को बर्बाद किया जाता है। नेताओं के बेटा बेटी या तो मंत्री है या बड़े बड़े पोस्ट पे है, कहीं ऑफिसर है, कोई विदेशों में है। आप उठा के देख लीजिए कहीं पर भी जो काबिल नहीं है, जो अपने फील्ड में माहिर नहीं है, वो भी बीसीसीआई का चीफ है। अमित शाह जी का लड़का की बात कर रहा हूं, कभी क्रिकेट नहीं खेला लेकिन बीसीसीआई का चीफ है। क्रिकेट कितना सबसे पैसा वाला संस्थान है, उसका हेड है। राजनाथ सिंह का दो बेटा है, दोनों नेता बने हुए हैं। धूमल जी के लड़का है अनुराग ठाकुर जी, वो भी मंत्री बने हुए हैं। साहिब सिंह वर्मा जी के बेटा है प्रवेश वर्मा जी, वो भी मंत्री बने हुए हैं। तो कहीं भी उठा के देख लीजिए, कहीं का भी बिहार के नेता शकुनी चौधरी थे, उनका बेटा सम्राट चौधरी बीजेपी में है। कहीं का देख लीजिए, रामविलास पासवान जी चले गए, चिराग पासवान जी हैं, सब में है। लालू जी का है, तेजस्वी जी है, पूरे हर पार्टी में सब जगह पर उनके बेटा है। आपके बेटा को क्या मिला? जनता के बेटा की बात कर रहा हूं। इन नेताओं ने आपके बेटा को क्या दिया? आप जाति के नाम पर वोट करते हो, आपको क्या मिला? आपके बेटा को क्या मिला? दंगा हुआ है बंगाल में, बिहार में, कई जगह पे, उसमें कौन मरा है, कौन घायल हुआ है, और जो अरेस्ट हुए हैं वो कौन लड़के हैं, किसके बच्चे हैं? आपको पता था कि आपके बच्चा दंगा फैलाने जा रहा है? आपको पता था कि आपके बच्चों को पैसा देकर भड़काया जा रहा है? आपका बच्चा झंडा उठाने के लिए, नारा लगाने के लिए रैली में जाते हैं, हजार दो हजार रुपए लेके, आपने रोका उनको? काम, ये काम तो नहीं है ना नारा लगाने का, आपने नहीं रोका। तो अगर आप ढंग से नेता नहीं चुनेंगे तो आपके बच्चों को काम नहीं दिया जाएगा। आपके बच्चे बिहार से भाग के, यूपी से भाग के पूरे भारत में फैले हुए हैं, उनको नौकरी नहीं मिलती अपने राज्य में, इसलिए दूसरे राज्यों में जाते हैं काम करने के लिए, और वहां उनके साथ मारपीट भी की जाती है। और कुछ लोग रिवर भी उठाते हैं, जैसे अभी मनीष कश्यप अभी गिरफ्तार हुआ है, रिवर फैलाया कि तमिलनाडु में मारा गया। कभी कभी सच में भी होता है, सूरत से भाग के आते हैं, मुंबई से भाग के आते हैं, राज ठाकरे मुंबई में मारते थे, भगाते थे लोगों को। क्यों? क्योंकि आपने बिहार में ढंग का नेता नहीं चुना, आपने यूपी में ढंग का नेता नहीं चुना, तो आपको रोजगार नहीं मिला, आपके बच्चों को पलायन करना पड़ा। नेताओं के बच्चे क्या कर रहे हैं? विदेश में पढ़ रहे हैं, ऑक्सफोर्ड में। रविशंकर प्रसाद बिहार के मंत्री रहे, अभी मंत्री नहीं है, उनका बेटा फिर से वकील बना है, हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट के वकील बनेंगे। आपके बेटा क्या करेंगे? पत्थर फेंकेंगे, मस्जिद पे चढ़ के भगवा लगाएंगे। या मुस्लिम के लड़का है तो वसीम रिजवी की तरह, मुस्लिमों में भी बहुत सारे लोग हैं जो बदले हुए हैं, वो बिके हुए हैं। जैसे वसीम रिजवी का देखिए कैसे वो भगवा धारण करके मुस्लिमों को गाली दे रहा था।
तो इस तरह के भी लोग हैं, मुस्लिम में भी बहुत सारे लोग जो देख रहा हूं, डर से बिके हों चाहे जैसे हों, और वो नारा लगाते हैं, देश को तोड़ने की बात करते हैं, आपस में हिंदू मुस्लिम करते हैं, एक दूसरे को उलझा रहे हैं। तो आपको कैसा चुनना है? पढ़ा लिखा और ईमानदार प्रधानमंत्री, जिसका दिमाग काम कर रहा हो, जिसको सोचने समझने की शक्ति हो, जिसके डिग्री का पता हो। अगर वो प्रधानमंत्री बनता है तो उसके साथ ही आके गर्व के साथ मिले और बताए कि देखो मेरे साथ पढ़ा है, मेरा बैचमेट है, ये प्रधानमंत्री है। ऐसा प्रधानमंत्री नहीं जिस जो पढ़ाई किया उसके कॉलेज के न टीचर का पता है न उसके दोस्त का पता है, कहां पढ़ा कब पढ़ा कुछ पता नहीं, वैसा नहीं चाहिए। बहुत सोच समझ के काम करना है, देश बचाना जरूरी है। देश टूटने के कगार पे है, देश को गुमराह किया जा रहा है, बर्बाद किया जा रहा है। जय हिंद, जय भारत।
आप बेबाकी से अपनी बात रखने वाले इन निडर व स्वतंत्र नागरिक अमरनाथ कुमार के स्वतंत्र विचारों को सुनने के लिए उनके ट्विटर अकाउंट के अलावा अन्य प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं। दिल्ली से वरिष्ठ संवाददाता अनिता गुलेरिया की जनहेतु खास रिपोर्ट।